तो देखिए, अगर आपका कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है या आपके घर में मेहमान आए हैं, कुछ अलग बनाना चाहते हैं, तो आज की रेसिपी आपके लिए है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और करारे, बहुत सारी परतों वाले aloo patties. ये बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत स्वादिष्ट है और ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी होंगे, क्योंकि जब आप मार्केट से पेटीज़ लाते हैं तो वो मैदा से बने होते हैं, लेकिन जो हम आज बनाने वाले हैं ना, गेहूँ के आटे से बनाएंगे और एकदम क्रिस्पी करारे बनेंगे। तो आप इसे सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ या फिर चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत सारी परतों वाले aloo patties, वो भी गेहूं के आटे से।
तो देखिए, पेटीज़ बनाने के लिए सबसे पहले मैंने खाली बर्तन लिया है और यहाँ पर इसमें डाल रही हूँ मैं दो कप गेहूं का आटा। तो यहाँ पर देखिए, गेहूं के आटे को आपको दो बार छानना है, इसको छानना बहुत ज़रूरी है। इससे से आपके जो पेटीज़ है ना एकदम खस्ता बनेंगे। और ये रोटी वाला ही आटा लिया है, जैसे चपाती बनाते हैं ना वही वाला। अब आधा चम्मच यहाँ पर अजवाइन डाली है, अजवाइन को थोड़ा क्रश करके डाल दीजिए। यहाँ पर ऊपर की लेयर एकदम चटपटी सी बने, इसके लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। अब सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो बढ़िया से मैंने इसे मिक्स कर दिया है। देखिए, अब यहाँ पर डाल रही हूँ मोयन। तो मोयन के लिए मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप यहाँ पर ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी डालने से क्या होगा ना, आपकी पेटीज एकदम खस्ता बनेगी और करारी भी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून देसी घी डाला है और अच्छे से इसे रब करते हुए मिला लेती हूँ। आटे में बढ़िया सा मोयन हो जाना चाहिए। मिलाने के बाद आप मुट्ठी बांधकर इसे देख लीजिए। यहाँ देखिए मुट्ठी अच्छे से बंध रही है। अगर आपके आटे में मुट्ठी नहीं बंध रही हो ना तो आप थोड़ा सा घी इसमें और इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, क्योंकि सर्दियाँ चल रही है तो गुनगुने पानी से इसका आटा लगाएंगे। आटा आपको कैसा लगाना है, जैसे रोटियों का आटा लगाते हैं ना वैसा लगाइएगा। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आटा लग चुका है। तो दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे रेस्ट पर रखेंगे। तब तक हम क्या करेंगे, मसाला तैयार करेंगे। अब यहाँ कढ़ाई में मैंने एक टेबलस्पून ऑयल डाला है। ऑयल मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, थोड़ा सा ऑयल चाहिए मसाला बनाने के लिए। यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो यहाँ पर डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा, दो पीस डालेंगे हींग। और यहाँ पर देखिए मैंने दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, उसे ग्रेट कर लिया है और दो हरी मिर्च लिए उसे बारीक कट कर लिया है। हरी मिर्च यहाँ पर आप कम भी कर सकते हैं, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो थोड़ा कम कर लीजिएगा, लेकिन इस तरह से डालने से बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होता है। अब यहाँ देखिए एक से डेढ़ मिनट के लिए बढ़िया से इसे भून लीजिए। और जब ये भून रही है ना तो मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया। इस स्टेज पर हरा धनिया डालते हैं ना तो बहुत गजब वाला टेस्ट आता है धनिया का। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है कट करके। तो अब ये देखिए अच्छे से ये भी भून चुके हैं। एक से डेढ़ मिनट के लिए मैंने इसे भूना है, बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। देखिए जो मिर्च है ना हल्की सॉफ्ट हो गई है।
अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, देखिए दो चुटकी मैंने हल्दी डाली है। हल्दी से कलर बहुत बढ़िया आता है मसाले का, तो पहले हल्दी डाली ताकि अच्छे से पक जाए। अब यहाँ पर मैंने चार उबले हुए आलू लिए थे, बॉयल आलू लिए हैं, उन्हें हाथों से क्रश कर लिया और ये भी इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो इसे ग्रेट करके डाल सकते हैं, मैं हाथों से इस तरह से क्रश करके डाल रही हूँ। अगर जो भी बड़ा चंक्स होगा ना, मैं इस तरह से उसे तोड़ दूंगी चम्मच से। तो अच्छे से मिक्स करिए और तीन से चार मिनट के लिए ऑयल में बढ़िया से इसे भून लीजिए। अच्छे से मिलाते जाइए और भूनते जाइए। गैस को मैंने मीडियम रखा है। और देखिए जो भी आलू मुझे बड़ा लगेगा मैं थोड़ा इस तरह से उसे तोड़ दूंगी ताकि जब हम स्टफिंग भरेंगे ना पेटीज़ में तो हमें दिक्कत ना हो। अब यहाँ देखिए इस तरह से आपको लग रहा है, अब यहाँ आलू जो है ना कढ़ाई को किस तरह से छोड़ने लगे, देखिए सिमटने लगा है आलू, यानी कि ये तीन से चार मिनट हो चुकी है, बढ़िया से भुन चुके हैं। अब यहाँ पर कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर, चौथाई चम्मच जितना गरम मसाला डाल रही हूँ, आधा चम्मच डालेंगे नमक, स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। और अच्छे से मिक्स करिए और एक मिनट के लिए बढ़िया से मसालों को भून लीजिए। मसाले में बढ़िया से इसे मिला दीजिए। यहाँ पर मसाला कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने इसे भून लिया है अच्छे से। अब इसमें डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच नींबू का रस और मैं डाल रही हूँ हरा धनिया। यहाँ पर अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं या फिर आप यहाँ पर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने आज नींबू का रस इसमें डाला है। तो एक से डेढ़ मिनट के लिए फिर से इसे भूनेंगे अच्छे से। मिक्स करते जाइए और बढ़िया से भूनते जाइए। आपको पता लग जाएगा जब मसाला भुन जाएगा ना तो कढ़ाई को एकदम छोड़ने लगेगा और सिमटने लगेगा, सारा पानी इसका खत्म हो जाएगा। अब यहाँ देखिए मसाला देख लीजिए, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ किस तरह से सिमटने लगा है। और देखिए बड़ा चंक्स कुछ भी नहीं है, मैंने छोटे छोटे कर दिए इसमें, थोड़े थोड़े छोटे छोटे चंक्स होने चाहिए। देखिए तो बस ये मसाला तैयार हो चुका है। मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ कितना बढ़िया लग रहा है। देखिए तो अब गैस को ऑफ कर देते हैं। देखिए जो मसाला है ना तैयार हो चुका है। पाँच से छः मिनट लगती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है मसाले को बनाने में। तो चलिए इसे क्या करते हैं, प्लेट में निकाल लेते हैं ठंडा करने के लिए। तो यहाँ देखिए मैंने मसाले को इस तरह से निकाल लिया है। इस मसाले के आप पराठे भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे उठाकर रख देते हैं और आगे की तैयारी देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक कटोरी ली है और कटोरी में डाल रही हूँ मेल्ट किया हुआ देसी घी। आप यहाँ पर ऑयल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून मैंने देसी घी डाला है और यहाँ पर दो से ढाई चम्मच मैं कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अरारोट पाउडर भी ले सकते हैं या फिर मैदा भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। इसे साटा कहते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको लिक्विड सा बना लेना है। ये हमारे तैयार हो चुका है साटा। तो इसे उठाकर साइड में रखेंगे। इससे क्या होता है ना, लेयर बहुत अच्छी बनती है पेटीज में। यहाँ देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। देखिए अब क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा मसल लेंगे। तो यहाँ मैं इसे थोड़ा सा मसल लेती हूँ, चिकना कर लेती हूँ। आटा देखिए कितने बढ़िया से बना है। तो मैं इसे थोड़ा सा मसल कर तैयार कर लेती हूँ। अब यहाँ आटा जो है हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है, बढ़िया से चिकना हो चुका है। देखिए अब क्या करेंगे, छोटे छोटे पोर्शन तोड़ने हैं। जैसे हम रोटी बनाते हैं इतने ही बड़े होने चाहिए, ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए। रोटी से थोड़ा छोटा कर लीजिए, देखिए इस तरह से। तो सभी को तोड़कर इस तरह से रख लेंगे।
बहुत ही ईजी है पेटीज़ बनाना। अब यहाँ देखिए इस तरह से एक डो लीजिए और बाकी को आप ढककर इस तरह से रख दीजिए ताकि ये सूखे ना। अब यहाँ पर किचन काउंटर को मैंने क्लीन कर लिया है और यहीं पर मैं एक डो ले रही हूँ, एक पेड़ा बनाया और सूखे आटे की मदद से इसको बेल लेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं ना वैसे इसे बेल कर तैयार करना है आपको। ये देखिए बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए। मैं आपको दिखाऊंगी आपको कैसा इसे रखना है, कितना मोटा चाहिए और कितना पतला होना चाहिए। अब यहाँ देखिए मैंने इसे बेल लिया है और मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं है ये और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है। अब आपको नाइफ़ लेना है और बीच से इसे कट कर देना है, इसके चार टुकड़े बना लेने हैं, यानी कि चार भाग तैयार कर लेने हैं आपको इस तरह से। ये देखिए एक और कट लगाएंगे तो इसके चार हिस्से तैयार हो चुके हैं। ये बहुत इजी तरीका है पेटीज़ बनाने का, बहुत सारी लेयर्स बनकर आती है इसमें। तो यहाँ देखिए मैंने इसे चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। अब जो साटा हमने बनाकर रखा था ना वो इस तरह से लगा देंगे। यहाँ पर मैं देखिए इसे उंगली से लगा रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए सर्दियाँ है ना तो ये जम जाता है, इसलिए उंगली से इस तरह से लगाएंगे तो अच्छे से लग जाएगा। ये देखिए तो तीन ही हिस्सों पर लगाना है, एक हिस्सा आपको ऐसे ही छोड़ देना है, ध्यान रखिएगा। ये देखिए मैंने लगा दिया है अच्छे से साटा इस पर बढ़िया से लगाया है ताकि लेयर है ना अच्छे से खुले। अब यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर दीजिए और यहाँ देखिए एक लेयर मैंने ऐसे ही छोड़ी है, मैंने आपको दिखा दिया। अब आपको क्या करना है, एक पीस को उठाना है और दूसरे के ऊपर इस तरह से रख देना है। ये देखिए एक हिस्सा उठाइए और तीनों हिस्सों को आप इस तरह से ऊपर रख दीजिए एक दूसरे पे, और जो लास्ट वाला बचा है ना उसे ऊपर ऊपर रखना है, यानी कि जिस पे हमने साटा नहीं लगाया ना उसे ऊपर रखना है और इस तरह से थोड़ा सा दबा देना है। देखिए अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ा सा सूखा आटा और हल्के हल्के हाथों से थोड़ा बढ़ा लीजिए, यानी कि थोड़ा इसे बेल लीजिए। बहुत ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा वरना क्या होगा ना लेयर्स इसकी ख़त्म हो जाएगी। तो आप हल्के हल्के हाथों से इसे बेलिए और ऐसी इसकी शेप इसी तरह से रखनी है, जैसे त्रिभुज होता है ना वैसे इसकी तिकोन वाली ही शेप रखनी है, बिगाड़ना नहीं है आपको इसे। ये देखिए और मोटा देखिए बहुत ज़्यादा नहीं रखा है, इस तरह का मैंने इसे रखा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर पानी लेना है और तीनों किनारों पर अच्छे से पानी लगाना है। बीच में थोड़ी जगह छोड़ देनी है, बाकी सारी जगह आप इस तरह से पानी लगा दीजिए। पानी अच्छे से लगाएंगे ताकि जो ये ऑयल में जाकर खुले ना और मसाला बाहर ना निकले। आप जिस तरह से वीडियो में देख रहे हैं ना आपको ऐसा ही लगाना है। अब दो चम्मच यहाँ पर मसाला लिया है, देखिए इस तरह से इसे रखिए। और फिर आपको क्या करना है, देखिए ये जो कॉर्नर है ना उसे उठाना है और यहाँ पर लाके इसे टच कर देना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और पानी नहीं हो तो अच्छे से लगा दीजिएगा इस तरह से, और ये साइड वाले हैं उसे इस तरह से दबा दीजिए। ये देखिए अच्छे से मसाले को अंदर करते हुए इस तरह से दबाइए, बहुत ईजी तरीके से बन जाते हैं। और अच्छे से दबाइएगा ताकि ये ऑयल में जाकर खुले ना। अब ये जो लास्ट साइड में आपको दिख रहा है ना इसे इस तरह से कट करके निकाल देना है। तो ये देखिए हमारी पेटीज बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, इसकी शेप कितनी अच्छी आई है और वेस्टेज भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है, यानी कि साइड में बहुत ज़्यादा आटा नहीं निकलता है। अब यहाँ पर इसे उंगलियों से अच्छे से दबा दीजिए ताकि ये खुले ना। और पेटीज देखिए कितना बढ़िया लग रहा है।
ये देखिए, इस तरह से हमें सारे पेटीज बना लेने हैं और ये जो किनारे आपको बचे हुए दिख रहे हैं ना, साइड में जो हमने निकाले हैं, इनको भी आप इस तरह से फ्राई कर सकते हैं, बहुत बढ़िया बनते हैं, एकदम क्रिस्पी से बन जाते हैं ये। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ पेटीज बनाकर तैयार कर ली है और अब इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस पर ऑयल रखा है, तो ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, ध्यान रखिएगा, ऑयल यहाँ पर हल्का गर्म ही चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें थोड़ा सा पोर्शन डालकर देख रही हूँ। अब यहाँ देखिए हल्के बबल्स से आपको दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा बबल्स नहीं आए, तो बस ऐसा ही हमें ऑयल चाहिए। तो अब आपको गैस को क्या करना है, बिल्कुल स्लो कर देना है। तो यहाँ पर मैं गैस को स्लो कर देती हूँ और जो हमारे पेटीज़ है वो इसमें डाल लेती हूँ। इस तरह से थोड़ा सा फिर से दबा दीजिए और जितनी आपकी कढ़ाई में आते हैं उतने ही डालिएगा, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि फूलते हैं और इनको फूलने के लिए थोड़ी जगह चाहिए होती है। यहाँ पर मैंने तीन पेटीज ही डाले हैं इसमें देखिए, और डालते ही इन्हें टच नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होते हैं। जैसे कि मैं आपको Kachori वगैरह बनाती हूँ ना तब बताती हूँ, तो एक से दो मिनट के लिए इसे बिल्कुल भी मत छेड़िएगा, ये अपने आप तैर कर ऊपर आएंगे, इनकी लेयर्स खुलती हुई दिखेगी आपको देखिए। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे अभी पलट नहीं रही हूँ, बस इस तरह से एडजस्ट कर रही हूँ थोड़ा सा। ये देखिए, चाहे तो आप इस तरह से ऑयल भी डाल सकते हैं इसके ऊपर। और दो से तीन मिनट बाद हम इसे पलटेंगे। इसकी लेयर्स आपको दिख रही होगी देखिए। अब यहाँ पर देखिए मैं हल्के हल्के हाथ से इसे पलट रही हूँ, बहुत ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा क्योंकि अभी भी ये सॉफ्ट है। और इनकी लेयर्स देखिए आपको दिख रही होगी कितनी अच्छे से खुली है और आराम से इन्हें पलट लीजिए। बहुत ही बढ़िया लगते हैं, बहुत क्रिस्पी बनते हैं। बनने में इसे सात से आठ मिनट लगेगी। आपको समय थोड़ा ज़्यादा भी लग सकता है अगर आपने थोड़े बड़े बनाए होंगे या छोटे बनाए होंगे तो। अलट पलट करते हुए बढ़िया सा कलर आने तक इन्हें पकाना है हमें, यानी कि फ्राई करना है। अब यहाँ पर देखिए जब ये इस तरह से बन जाएंगे, इस तरह से मुंह खोल लेंगे अच्छे से, तब आपको गैस को थोड़ा तेज कर देना है। तो थोड़ा सा मीडियम से थोड़ा कम रखिएगा और स्लो से थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। ये देखिए, और मैंने अलट पलट करते हुए बढ़िया से पका रही हूँ। और ये देखिए इनकी जो लेयर्स है ना कितनी गजब है, मैं आपको उठाकर दिखा रही हूँ बार बार, कितनी सुंदर लग रही है और क्रिस्पी इतनी होती है, तोड़कर भी दिखाऊंगी। अब यहाँ देखिए कलर बढ़िया सा आ गया है, अच्छे से इनकी लेयर्स खुल गई है और बहुत अच्छे से पक गए हैं। और देखिए ये गेहूं के आटे की बनी है तो इनका कलर ऐसा ही आएगा, थोड़ा डार्क रहेगा, यानी कि बस ये तैयार हो चुके हैं। अब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, तो चलिए इन्हें निकाल लेते हैं। और निकालते समय आपको इन्हें थोड़ा सा इस तरह से रखना है ताकि ऑयल होगा ना तो नीचे आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से रखना है आपको, इसे उल्टा करके इस तरह से रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए सारे पेटीज इस तरह से आपको फ्राई कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, इस तरह से झर में यानी कि स्टेनर में डालकर इसे छोड़ देती हूँ, ऑयल होगा ना तो निकल आएगा। तो साइड में रख देती हूँ। और यहाँ पर देखिए जो ऑयल है ना काफ़ी गर्म हो चुका है, इसे ठंडा होने के बाद ही आप दूसरा बैच इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पेटीज बन चुके हैं और कितने बढ़िया लग रहे हैं देखिए। Kachori समोसे सब फेल हो जाएंगे इसके सामने। ये देखिए और यहाँ हमारे सारे पेटीज़ बन चुके हैं। देखिए बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और जब भी आपके घर में मेहमान आए तो आप इसे तुरंत बनाकर रख सकते हैं, आप फिर बाद में इसे फ्राई कर सकते हैं। आप इसे एयर टाइट डब्बे में भरकर रख लीजिए बनाने के बाद, और दो से तीन घंटे बाद आप इसे फ्राई करके मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए नाश्ते में बहुत गजब लगेंगे और कितने क्रिस्पी हैं ये तो आपको तोड़ने से ही पता लग जाएगा। और इनकी लेयर्स देख लीजिए कितनी अच्छी है। ये देखिए, आप इसे सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ या दही के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।